नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, FUFA यानी कि फ्यूचरिस्टिक unmanned fighter एयरक्राफ्ट, जिसे शॉर्ट फॉर्म में FUFA भी कहते हैं, और भारत के इस FUFA fighter jet को लेकर एक बड़ी अपडेट निकल कर आई है। लेकिन जिन तरीकों से पिछले एक महीने से लगातार इस प्रोजेक्ट पर खबरें निकल कर आ रही हैं और जितना तेजी से इस पर कार्य किया जा रहा है, उससे एक बात तो साफ होती नजर आ रही है कि इस FUFA प्रोग्राम को लेकर भारत सरकार बहुत ही सीरियसली और बहुत ही तेजी से आगे बढ़ रही है। लेकिन इन सब खबर को पूरा बताने से पहले जिन लोगों को इस FUFA प्रोजेक्ट के बारे में कुछ भी नहीं पता, वो डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक को क्लिक कर वीडियो को देख सकते हैं। और इस FUFA प्रोजेक्ट पर मैंने दो वीडियो को पिछले महीने बनाया है और आप लोग जाकर दोनों वीडियो को देख लीजिए। तो चलिए अब चलते हैं अपनी इस खबर पर। दरअसल दोस्तों, FUFA एक unmanned fighter एयरक्राफ्ट है और यह विमान एक छठी पीढ़ी का विमान होगा। तो दोस्तों, मैंने आप सभी लोगों को अपनी पिछली वाली वीडियो में बताया था कि भारत आईआईटी कानपुर में स्थित जो विंड टनल टेस्ट फैसिलिटी है, वहां पर FUFA की टेस्टिंग शुरू हो चुकी थी, जिसमें इस टेस्ट में FUFA fighter jet का पहला स्केल मॉडल टेस्ट भी किया गया था। लेकिन अब जो खबर निकल कर आई है, जिसमें ये कहा गया है कि इसके दूसरे स्केल मॉडल की भी टेस्टिंग स्टार्ट हो गई है। लेकिन इस दूसरे मॉडल टेस्ट में कुछ खास चीजें भी टेस्ट की जाएंगी। तो आप लोगों को बता दूं, जो स्केल मॉडल इस बार टेस्ट होगा, उसमें जो इस विमान का एयर इनटेक है, यानी कि जहां से विमान के अंदर हवा पास होकर इंजन तक पहुंचती है, उसे ही एयर इनटेक कहते हैं और उसी एयर इनटेक की स्टडी की जा रही है। और इसके ऑफ डिजाइन और इन डिजाइन को भी जांचा परखा जा रहा है। और इस तरह की स्टडी बहुत ही मायने रखती है, क्योंकि इस तरह की स्टडी को मिलाकर इस विमान का फाइनल डिजाइन भी बनाया जाएगा। और इन सब बातों के अलावा इस विमान पर और भी खबरें निकल कर आई हैं, वो भी सुन लीजिए। दरअसल दोस्तों, इस विमान के जानकारों का कहना है कि जिस तरह का यह विमान है और जिस तरह की इसकी खासियतें हैं, इससे साफ-साफ पता चलता है कि इसका उपयोग होगा सीधा-सीधा हमला करने के लिए। और यह विमान फ्रंट लाइन विमानों की श्रेणी में उड़ान भरेगा। आप लोगों को सीधा-सीधा समझाऊं तो इस विमान को सुपर स्टेल्थ तकनीक से बनाया जा रहा है, ताकि कोई भी एडवांस से एडवांस रडार इसे अपने रडार में पकड़ ही ना पाए। और जब इस विमान को रडार पकड़ने में नाकाम होगा तो यह विमान आसानी से दुश्मन के इलाके में घुसकर उसके रडार सिस्टम और मिसाइल डिफेंस सिस्टम को तबाह करेगा, ताकि इस FUFA के पीछे जितने पांचवी पीढ़ी के या फिर चौथी पीढ़ी के विमान होंगे और वो दुश्मन के देश में घुसे तो उन पर इन्हीं मिसाइल डिफेंस सिस्टम से हमला ना हो सके। और जैसे ही दुश्मन के एयर डिफेंस सिस्टम को यह fighter jet नष्ट कर देगा, उसके बाद भारतीय fighter jet भारी तादाद में दुश्मन देश में घुसकर बमबारी कर और दुश्मन के एयरफोर्स स्टेशनों को तबाह कर देंगे। फिर आप लोगों को एक बार फिर याद दिला दूं कि यह विमान बहुत ही हाई एंड टेक्नोलॉजी के साथ आएगा और कुछ टेक्नोलॉजी तो ऐसी भी हैं जो अभी भी बनकर तैयार ही नहीं हुई हैं और ऐसे में सभी टेक्नोलॉजी को तैयार करने में समय तो लगेगा ही। आप लोग इतना मान के चलिए कि AMCA जो कि भारत का पांचवी पीढ़ी का विमान है, उसके तैयार होने के दो से तीन साल बाद ही बनकर तैयार होगा। लेकिन आप सभी लोग एक बात जान लीजिए कि जिस दिन भारत का यह विमान बनकर तैयार होगा, उस दिन यह विमान दुनिया के सबसे एडवांस विमानों में से एक होगा। और आपको बता दूं कि इस तरह का लड़ाकू विमानों पर कुछ ही गिने चुने देश कार्य कर रहे हैं। और फिलहाल के लिए इस FUFA पर इतनी ही अपडेट निकल कर आई है और जैसे ही कोई नई अपडेट निकल कर आएगी तो मैं आप लोगों को जरूर बताऊंगा। अब आप लोगों का क्या कहना है कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि कोई भी डिफेंस से जुड़ी खबरें छूटे नहीं। धन्यवाद।